हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा दस का मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर त्रिकोणमिति का प्रश्नावली नंबर आठ डी को यहाँ पे देखेंगे। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स आपके सामने प्रश्न है कि सिद्ध कीजिए, ये इसका प्रश्न नंबर छः है। इसके पहले एक से लेकर छः पाँच तक आपको प्रश्न करवा दिया गया है। ये इसका प्रश्न नंबर छः है, इसको सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सिद्ध करना है कि tan theta plus sine theta upon tan theta minus sine theta equal to सिद्ध करना है कि sec theta plus one upon sec theta minus one सिद्ध करना है फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स इसको बहुत सिंपल तरीका से सॉल्व करेंगे। देखिए इसमें करना क्या रहता है कि लेफ्ट हैंड साइड लेकर चलते हैं। यहाँ पे लिखिए left hand side, left hand side लिखने के बाद लेफ्ट हैंड साइड मान को दारी देखिए लेफ्ट हैंड साइड क्या है कि tan theta plus sine theta upon tan theta minus sine theta. अब यहाँ पे क्या करना रहता है कि ये tan theta को क्या करेंगे कि इसको चेंज करेंगे। तो आपको पता होना चाहिए कि tan theta बराबर होता क्या है। tan theta बराबर होता है आपका कि sine theta upon cos theta, यानी जहाँ tan theta लिखा है वहाँ पे हम इस फार्मूले का यूज कर सकते हैं। तो tan theta की जगह फार्मूले का यूज कीजिए। तो यहाँ पे लिखिए sine theta upon cos theta plus sine theta upon tan theta की जगह कितना लिखेंगे, sine theta upon cos theta और माइनस साइन थीटा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए अब इसके आगे क्या करना रहता है, इसके आगे आपको करना क्या है कि बस देखिए यहाँ पे साइन थीटा, यहाँ पे साइन थीटा, यहाँ पे साइन थीटा, यहाँ पे साइन थीटा, यहाँ से हम साइन थीटा कॉमन लेते हैं। जब यहाँ साइन थीटा कॉमन लेंगे तो आपको बचेगा कितना, देखिए साइन थीटा की जगह पे वन बचेगा और नीचे कास थीटा बचेगा, ठीक है, और यहाँ पे प्लस वन बचेगा। इसी तरह नीचे आइए, यहाँ पे साइन थीटा कॉमन लेंगे यहाँ से तो बचेगा कितना, यहाँ पे वन बचेगा और यहाँ पे कास थीटा बचेगा, ठीक है, और यहाँ माइनस है तो माइनस और यहाँ पे वन बचेगा। देखिए साइन थीटा तो साइन थीटा कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे देखिए वन अपान कास थीटा को क्या लिख सकते हैं, वन अपान जो कास थीटा है उसको हम सेक थीटा लिख सकते हैं और प्लस वन होगा upon one upon cos theta को कितना लिख सकते हैं, sec theta minus one. देखिए फ्रेंड्स यही आपको सिद्ध करना था, sec theta plus one upon sec theta minus one. जैसे ही ये सिद्ध करेंगे तो लास्ट में लिखेंगे left hand side equal to right hand side. देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक बार आपको क्वेश्चन दिखा देते हैं कि सिद्ध कितना करना था। देखिए ये आपके क्वेश्चन था कि tan theta plus sine theta upon tan theta minus sine theta equal to sec theta plus one upon sec theta minus one, इतना लाना था। यहाँ पे एक बार कोई देखिए यहाँ पे सॉल्व किए हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन को हम यहाँ पे देखते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि sec theta minus tan theta का whole square equal to one minus sine theta upon one plus one plus sine theta. ये यूपी के बोर्ड में 2019 में ये क्वेश्चन आ चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सॉल्व करते हैं और इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करके इतना लाना है। तो देखिए यहाँ पे करना क्या है आपको कि sec theta minus tan theta का whole square equal to one minus sine theta upon one plus sine theta. यहाँ पे आप लेफ्ट हैंड साइड को लेकर चलेंगे, लेफ्ट हैंड साइड, और बहुत ज़्यादा सिंपल है दोस्तों, बस आप इस वीडियो में आप बने रहें। पहले इस क्वेश्चन को उतारते हैं। देखिए sec theta minus tan theta का होल स्क्वायर। अब देखिए फ्रेंड्स करना क्या है, सेक थीटा को क्या लिख सकते हैं आप, देखिए लाना है वन माइनस साइन, यानी साइन के रूप में लाना है। तो सेक थीटा को क्या लिख सकते हैं हम, सेक थीटा को लिख सकते हैं वन अपान कास थीटा और माइनस के स्थान पर माइनस टेन थीटा को क्या लिख सकते हैं, अभी आपको बताए हैं, टेन थीटा को लिख सकते हैं sine theta upon cos theta का होल स्क्वायर। ठीक है फ्रेंड्स, अब आप आगे देखिए क्या करना है। देखिए यहाँ पे जब आधार बराबर होता है तो अंश को जोड़ना है तो जोड़ेंगे, घटाना रहता है तो घटाते हैं। तो यहाँ पे आधार को पहले लिखिए, आधार क्या दिया है, कास थीटा दिया है और यहाँ पे वन है माइनस साइन थीटा, इसका होल स्क्वायर है फ्रेंड्स। ठीक है, यहाँ पे होल स्क्वायर लिख लीजिए। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, इसको अलग अलग लिखिए। देखिए अलग अलग कहने का मतलब क्या है कि इसको लिखेंगे one minus sine theta whole square करेंगे और अपान इसी तरह कास स्क्वायर, यानी पूरा होल स्क्वायर का था तो कास स्क्वायर पर हो जाएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि कास स्क्वायर थीटा के जगह one minus sine square theta, ये फार्मूला होता है। यहाँ पे इतना होता है, इस फार्मूले को याद होना चाहिए कि जहाँ पे साइन के रूप में हमें सिद्ध करना है, जहाँ पे कास स्क्वायर थीटा लिखा है वहाँ पे हम cos square theta equal to one minus sine square theta लिख सकते हैं। तो लिखिए यहाँ पे देखिए वन माइनस साइन थीटा ये होल स्क्वायर है, अपन कास स्क्वायर थीटा की जगह पर लिखेंगे one minus sine square theta. देखिए one minus sine square theta यहाँ पे एक का स्क्वायर करेंगे तभी भी एक आएगा। अब यहाँ पे क्या होता है कि आपको फार्मूला पता होना चाहिए एक और कि A square minus B square equal to एक कोष्ट में होता है ए प्लस बी और एक कोष्ट में होता है ए माइनस बी। तो देखिए ए ए मतलब ये ए का स्क्वायर है, ये बी का स्क्वायर है, इसको एक ला प्लस में एक ला माइनस में लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पे जैसे इसको ए मानते हैं, इसको हम बी मानते हैं, तो यही है A square minus B square यानी ए प्लस बी और ए माइनस बी। इस फार्मूले को यहाँ पे यूज कर सकते हैं। देखिए करेंगे क्या है यहाँ पे हम कि वन माइनस साइन थीटा का होल स्क्वायर है। देखिए A square minus B square के रूप में देखेंगे तो इसको एक ला प्लस एक ला माइनस लिख सकते हैं। तो देखिए एक क्वेश्चन में लिखिए वन प्लस साइन थीटा और दूसरे क्वेश्चन में वन माइनस साइन थीटा लिख सकते हैं फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पे करना क्या है कि देखिए वन माइनस साइन थीटा का होल स्क्वायर है, वन माइनस साइन थीटा ये दो बार हो गया। यहाँ पे क्या करें, इससे यहाँ से एक बार यहाँ पे काट देंगे, सिर्फ एक बार ऊपर बचेगा, तो इसको लिख सकते हैं कितना हम वन माइनस साइन थीटा ऊपर एक बार बचेगा और नीचे क्या बचेगा आपका one plus sine theta. Friends यही आपको सिद्ध करके लाना था। देखिए कितने सिंपल तरीका से यह आ गया। यदि ये आ जाता है तो इसी को हम लिखेंगे left hand side equal to right hand side. देखिए अब आपको एक बार क्वेश्चन दिखाते हैं। देखिए कितना लाना था आपको सिद्ध करके, सिद्ध करके लाना sec square sec theta minus tan theta whole square equal to one minus sine theta upon one plus sine theta. देखिए यहीं पे आपको इतना आया है one minus sine theta upon one plus sine theta. तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.